भगवान हमारे हैं और हमारे का हमें भरुसा है राम जी है एक बात सुनाओं मैं ममता की बात सुनाओं ब्रंदावन में एक महात्मा घुमते थे जिने देखकर लोग कहते थे जज सहावा ने जज सहावा ने तीस वर्ष पुरा ने गटना है तो एक संत से किसी ने पूचा कि इनको जज सहाव क्यों कहते हैं तो काया कि ये साधू अब हो गए है पहले जज थे पुराना नाम अभी भी चल रहा है तो ये साधू क्यों हुए काय ये दक्षिन भारत में एक छोटी सी जगे थी लोक अदालत की तरह वहां ये जज थे एक गाओं में एक बड़ा सीधा सरलाद्मी रहता था उसका नाम था भोला भोला नाम तो लोगों ने रख दिया था का कि वो राम जी के अलावा किसी को जानती नहीं था, ना अन्यम जाने, नहीं वो जाने, न जाने, गाउं में रगुनात जी का मंदिर था, और भोला केवट जाती का था, सामान ये परिश्टी थी, पर उस से जब कोई पूँचता कि केवट भीया भोले, वो बात कैसी है, तो कहता है रगुनात जी जाना है मैं तब कुछ नहीं जानता है दो बेटे एक बेटी बेटी विवाह के योग्य हुई बेटों ने कहा कि पिता जी यहां के जो धनी सेठें उनसे कर्ज ले लिया जाए बेहन का विवाह होका होने के बाद हम लोग कमाएंगे रुपया चुका दि दर जो लेते थे वो तैकी लिखा पड़ी हुई रुपया ले आए बिवाह हुआ बेटी का बेटी विदा हुई ससुराल को और केवट ने घर छोड़ दिया गाओं में रगुनात जी का मंदिर था वहीं रहने लगा सब के ममता ताग बटोरी मम पद मनही बाधी बरडोरी रहने लगा बेटों ने कमाई करके पैसा दिया केवट लोटाने के लिए गया सेठ जी के पास सेठ जी ने रुपया ले लिया ब्याज ले लिया रसीद लिख कर दे दी कि पाई पाई से पैसा मिला और का केवट पढ़ो क्या लिखा है केवट बोला रगुनाद जी जाने मैं तो कुछ नहीं जानता है क्या लिखा है सेट जी के मन में पाप आया किसे दुबारा पैसा लिया जा सकता है तो बोले ये कागज हमें दे दो तुम जराब पाने ले आओ वो एक गिलास पानी लेने गया सेट जी ने वो रसी छिपा के रख ले फाड़ते तो शक होता एक कागज पर ऐसी कुछ लिख कर दे दिया बोले ये तुमारी रसी केवट ले गया रगुनाद जी के चरणों में रख कर जिस कमरे ब रहता था वहां रख दे और अपना राम जी से मतलब सबके ममता ताग बटोरी मंपद मनही बाधे बरटोरी सेट जी ने मुकदमा कर दिया केवट ने रुपया दिया था चुकाया नहीं कहता दिय चुके अदालत में केवट को जाना पड़ा वही जज जो महात्मा हो गय थे उन्होंने कहा कि तुमने रुपया लिया था हाँ चुका दिया इसका प्रमार जज साब ने कहा ये तो कोई सबूत नहीं है इसमें कुछ लिखा ही नहीं है केवट सरह लाद में रो ने लगा लगुना दिय जाने मैं तो ये इसी को रसीत समझे था जज साब दयालो फिरदाए कि तुमने रोव मत तुमने जब सेड़ जी का रुपया बापिस दिया तब तुम्हारे सेड़ जी के बीच में कोई तीसरा था तो केवट की जो आदत थी जो सुभाव था उसी भाव से बोला सब्से कहता हूँ जज साब सेड़ जी को जब मैंने रुपया बापिस दिया तो मेरे और सेड़ जी के बीच में सिवा रगुनाथ जी के और कोई नहीं था जज साब ने चाह तुम जाओ अगली तारीक पर आना जज साब ने समझा कि रगुनाथ जी को इनकी गाओं के रहने वाले सज्जन होंगे जज साब ने अपने खर्चे से रगुनाथ जी के नाम सम्मन जारी कर दिया अब चपरासी पूरे गाओं में सम्मन लिये गूमे उस गाओं में रगुनाथ जी नाम का कोई आदमी नहीं था चपरासी तो परेसान हो गया, एक ने कहा रगुनाद जी का मंदिर जरूर है, बोले वही बताओ गया चपरासी, पुजारी बाहर बैठे थे चपरासी को देखा, क्या बात है सम्मंदिया, रगुनाद जी का मंदिर यही है, हाँ, लोई पुजारी जी समझ गये मनी मन सोचने लगे, कि जब भगवान ने मंगा ही लिया है, तो हम बापिस कायुक करें हस्ताक्षर पुजारी जी ने कर दी चपरासी समझा, यही रगुनाद जी हो पुजारी जी ने सम्मंद रगुनाद जी के चरणों में रख दिया और आखों में आशु भर कर बोले प्रभु, आपको पोशा कई बार आई होगी, भोग लगाने के लिए तरह तरह के पदार थाये होंगे, आभुशन कई बार भगत लेकर आये होंगे, लेकिन सम्मंद पहली ही बार आया होगा, पर भगत जो ना करें से थोड़ा, प्रभु उस दीन का आपके अलावा कोई, वो आपके अलावा किसी को जानता ही नहीं है, अब उसकी इलाज तो आपके यहां थे, केवट से का कि तुमने क्यों लिखा दिया रगुनाद जी का नाम, केवट बोला कोई जूट लिखा दिया, हमारे रगुनाद जी सदा हमारे साथ हैं अपके वड़ तो यही कहे हरी बिन संकट कौन निवार मरी बिन संकट कौन निवार साधन हीन मलीन दीन मैं जाँ के ही के द्वा दे यहा अनाथ की लाज आज रभुनात जिहात तुम्हारे हरी बिन संकट कौन निवार दीन दयाल सुने जब ते तब ते मन में कचु ऐसी बसी है तेरू कहां और जाँ कहां बस तेरे ही नाम की फैंट कसी है तेरो ही आसरो एक मलूक नहीं प्रभु सो कोई और जसी है यहो मुरारी फुकारी कहूं अब मेरी हसी नहीं तेरी हसी है संकट कौन निवार अरी बिन संकट कौन अरी बिन संकट कौन निवार या अनात की इलाज आज रगुनात जी हाथ तेहारे कहीं नहीं गया किसी को जानता ही नहीं राम जी के अलाबा तारीक के एक दिन पहले पुजारी जी बोले तुम आजी जाओ ताकि समय से पहुँच जाना अब रगुनात जी के मन की तो रगुनात जी जाना है केवट रगुनात जी के चरणों में प्रणाम करके चला गया दूसरे दिन सबेरे पुजारी जी बड़ी जल्दी जगे भगवान की आरती पुजा की नया वस्त्र पहनाया भोग लगाया उनको लग रहा था आज भगवान पहली बार बाहर जा रहे हैं कपड़े अच्छे पहनावें भोग रोने लगे पुजारी जी भाव की दुबात प्रभो आपको जो पोसा का अच्छी लगे वही पहन कर जाना लेकिन जाना जरूर उसका कोई नहीं है आपके अलाव उधर केवट पहुँचा सेड़ जी पहुँच गए जजज साब रहा केवट तुम्हारे गवाई रगुनाद जी कहा है केवट बोला हुजूर ही कही होंगे भी तो सब जगा रहते है जजज फिर भी नहीं समझे चपरासी को आदेश दिया आवाज लगाओ चपरासी आवाज लगाने रगुनाद हाजर है रगुनाद हाजर है रगुनाद हाजर है रगुनाद हाजर है हाजर है ऐसे तीन नारे जो लगाए है तो क्या देखा एक बूढ़ा आदमी हाथ में लकड़ी पकड़े कबर जुकी हो हाथ से इशारा करगा हाजर है ऐसे तीन नारे जो लगाए है चाल लट पटी सी एक ब्रद की जुकी सी दे है दुपटी पटी सी सीज बांधे धर धाये हैं हाथ माह छड़ी पड़ी तुलसी की हिये माल माथे पर रोरी चारु चंदन चड़ाए हैं साहब के सामने बिनीत चपरासी साथ आज लगुनाथ जी गवाह बने आए भगवान गवाह बन करा गए जज साहब ने देखा गज शेरी चौके की ये कौन है जज साहब ने कहा कि आप थे वहाँ रगुनाथ जी ने कहा केवट ने रुपया दिया है उसका प्रमान वुले इनों ने रसीद भी लिख ली थी सेठ जी को यहीं रखा जाए इनके मकान में सामने वाली बैठट की सामने वाली दीवाल में तीन आलमारी आए बीच वाली आलमारी में बही रखी है बतीस नंबर की उसी में उरसीद अब तक सुरक्षित है सरवान तर्यामी भगवान से क्या छिप सकता सिपाई भेजे गए बही मिल गए रसीद मिल गए सेठ जी को दन्रित होना पड़ा केवट भाइजित भरी हुआ रगुनाद जी तो गाइब हो गए पहले काम तो होई गया था अब जज सहाब ने सोचा कि इतने दिन हो गए फैसला सुनाते पर ऐसा गवाह आज तक नहीं मिला तो केवट से अकेले में पूँचने लगे केवट ये रगुनाद जी कहां रहते हैं केवट बोला हुजूर जहां हम रहते हैं तो तुम कहां रहते हैं बोले जहां रगुनाद जी रहते हैं जज सहाब बोले हम समझे नहीं तुम लोग एक ही जगे एक ही गाओं के रहने वाले हो केवट बोले हाँ हुजूर आपको कैसे समझाए आप तो पढ़े लिखे हो पढ़े लिखों को समझाना बहुत कठिन है भक्ती की बात भगवान की बात जड़ साहब बोले तो ये हैं कौन केवड बोला हुजूर ही है वो है जिनका मंदिर है तो बोले इन्होंने मंदिर बनवाया है देखने से तो नहीं लग रहे थे कि ये कोई इतने बड़े संपन आदमी होंगे जिनका मंदिर बनवाया है पुजारी भी नहीं लग रहे थे पता नहीं केवड बुला हुजूर ये वही हैं जो मंदिर में बैठे हुए है अब तो जजज साहब ने चपरासी को बुला है चपरासी काम पने लगा हुजूर ये वो आदमी नहीं था जिसने हस्ताक्षर किये थे अब जो गाओं में पता लगाया तो जजज साहब भाव बहुबल हो गए अपने कमरे पर आये बंगले पर रोने लगे लोगों ने का रोने का कारण क्या जजज साहब रोते हुए बोले शिवसारद नारद सेस गनेस हु के नहीं ध्यान में आते रहे सोई आज बिनीत अदालत में किवटा के गवाह कहाते रहे अरे तो इसमें रोने की क्या बात है खुश होना चाहिए कि दर्शन हो गया और चले गए तो भी तो जाते ही जैसा बोले सुख धोके हूँ दर्श दिये को भयो दुख नाहीं में जो तज जाते रहे फिर रो क्यों रहे हो बड़ी भाव भरी बात कही जैसा बोले आज मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई कौन सी कुरसी पर बना जज बैठा रहा जगदीश खड़े समझा ते रहे कुरसी पर जज बना बैठा रहा और जिनकी अदालत में सबको पस्थित होना पड़ता भी भगवान खड़े खड़े गवाही देते रहे हैं ऐसा वैराग्य हुआ उसी दिन पद से इस्तिफा दे दिया ब्रंदावन आगे साधु जीवन विताया अक्सर खड़े रहते थे कहते थे भगवान खड़े रह में बैठा रहा तो खड़े ही रहना अच्छा है मंदिर में जाते तो अंदर नहीं जाते बाहर से ही दरवाजी की धूल सीर पर चड़ा लेते कोई कहता कि अंदर क्यों नहीं जाते तो कहते कि मैं उन्हें मुह दिखाने लायक नहीं हूँ मु पद मनही बांध बर डोरी अस सज्जन मम उर बस कैसे लोवी हिर्दे बसे धन जैसे ये सज्जन की दूसरी परिवाद